नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। उच्च रक्तचाप के लिए यह नुस्खा किसी वरदान से कम नहीं है। दोस्तों, उच्च रक्तचाप या हाइपरटेंशन एक महामारी है जो वर्तमान समय में दुनिया भर में फैलती जा रही है, चाहे वो भारत हो या दुनिया का दूसरा कोई भी कोना। दौड़ती भागती जिंदगी, फास्ट फूड, सोडा और तनाव धीरे धीरे भारत में पांव पसार रहे हैं। इसलिए हर तीसरे भारतीय को उच्च रक्तचाप या High BP की शिकायत है। इससे दिल की बीमारी, Stroke और यहाँ तक कि गुर्दे की बीमारी होने का खतरा भी बहुत अधिक बढ़ जाता है। बाजार में High BP के लिए कई दवाइयां उपलब्ध हैं जो हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर लेती हैं, लेकिन ज्यादा दवाई खाना भी सेहत के लिए घातक होता है। एक समय के बाद ये दवाइयां भी अपना असर बंद कर देती हैं। उच्च रक्तचाप के लिए मेडिकल पर बहुत अधिक भरोसा करना सही नहीं है। इससे आप ठीक भी हो जाएंगे, लेकिन अधिक समय तक यह उपचार लाभकारी नहीं होता। जब तक आप दवा खाते रहेंगे तब तक ही आपको आराम मिलेगा। तो इस बीमारी को ठीक करना बाजारू दवाइयों के बस की बात नहीं। अगर आप या आपके किसी नजदीकी को यह उम्र भर साथ देने वाली बीमारी है तो आयुर्वेद से अच्छा कोई भी उपचार नहीं है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप High BP को काबू में कर सकते हो। आज जिस नुस्खे की हम बात करने वाले हैं वे हाइपरटेंशन को जड़ से खत्म करने की क्षमता रखता है और साथ ही यह नुस्खा धमनियों की भी सफाई करता है, जिससे कि आपको पूरे जीवन में कभी भी हार्ट अटैक से जुड़ी कोई भी बीमारी नहीं होती। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे के लिए आवश्यक सामग्री: चार सेंटीमीटर अदरक, चार नींबू छिलके के साथ, चार लहसुन की कलियां और दो लीटर शुद्ध पानी। अब जानते हैं नुस्खे को बनाने की विधि और सेवन का तरीका। सबसे पहले नींबू को छिलके सहित टुकड़ों में काट लीजिए। अब अदरक और लहसुन का छिलका उतार लें और इनको कटे हुए नींबू के साथ ब्लेंडर में डालकर अच्छी तरह से ब्लेंड करें। अब इस मिश्रण को बर्तन में डालकर आग पर रखें और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते रहें। जब यह मिश्रण अच्छी तरह से उबल जाए तो इसे ठंडा होने दें और फिर पुनः लें और कांच की बोतल में डालकर फ्रिज में स्टोर करें। रोजाना दिन में दो बार खाने से करीब दो घंटे पहले इस मिश्रण का सेवन करें। कुछ ही समय में आप अपना बीपी का टेस्ट करवा लीजिए, आपको यकीन नहीं होगा ऐसे नतीजे आपको प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, यदि आप आपका कोई रिलेटिव जानकर कोई भी इस तरह की किसी भी समस्या से परेशान है तो आप उसको इस वीडियो को टैग जरूर कीजिए ताकि वो भी इस नुस्खे से अपने लिए फायदा उठा सके। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।